बस चार मीनिट चला इस्रो का विकास इंजन और दुनिया में मच गई खलबदी 240 सेकिंड में दुनिया ने देखा इस्रो की तक्निकी कामियावी का तूफान मिशन गगनियान ने लगाई उन्ची छलांग, विकास इंजन ने रच दिया ही हास दोस्तो भारत के पहले मानव युक्त अंत्रिक्ष अभियान यानि गगनियान के बढ़ते कदमों को एक बार बड़ी मंजिल हासिल हुई है इस्रो के वज्यानिकों ने दिन रात की कड़ी मेहनत के बाद गगनियान के इंजन का होट टेस्ट किया है जो पूरी तरह से कामियाब रहा है यही वो इंजन है जो गगनियान को अगले साल अंत्रिक्ष में लेकर की जाएगा दोस्तो इस पूरे मिशन के सर्वीस मोडियूल से ज़ुडी हुई और इसके इंजन टेस्ट से जुड़ी हुई बहुत बड़ी ख़बर है दोस्तो भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संगठनी यानी इसरो की इस बड़ी काम्यावी से जूड़ी तमाम जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है तो बिना इसकित किये इसे पूरा देखे ताकि आप जान सकेंगे कि गगनियान की विकास मोडिल के होट टेस्ट के क्या माइने है कैसे इसरो ने केवल 240 सेकंड के अंदर ही दुनिया को बता दिया कि वो अब मैदान का बड़ा खिलाडी बन चुका है कैसे अब भारत 4,000 से लेकर के 8,000 टन वले भारी भरकम सैटलाइट को और स्पेश यानों को लॉंच करने वाली ताकत हासिल कर चुका है और केवल 3 साल के अंदर इसरो ने कैसे human rated विकास इंजन को डेवलप कर डाला है दोस्तों सबसे पहले मैं आपको विकास इंजन के ताजा अपडेट से रूप बरू करवा देता हूँ जिसने दुनिया में खलवली मचा दी है इसरो ने इस बार गगनियान मिशन को लेकर के ऐसी खबर सुनाई है कि करोडों भारतिये बागबाग हो उठेंगे दरसल दोस्तों मैं 2023 के अंदर ही गगनियान मिशन का सबसे बड़ा टेस्ट होने वाला है जिसका नाम है पैड अबोट मानो मिशन जिसे टीवी डीवन यानि टेस्ट वेहिकल डेमोंस्टरेशन भी कहा जा रहा है और इससे पहले उसके इंजन यानि विकास इंजन पर एक ऐसी खबर आई है कि नासा से लेकर के चीनी स्पेस इजनसी भी हैरान हो उठी है तो वहीं एलॉन मस्क की भी हवा टाइट हो चुकी है क्योंकि दोस्तों जो काम एलॉन मस्क की स्पेस एक्स बहुत ही बड़ी कीमत पर कर रही है वो काम इसरो अब बहुत ही कम कीमत पर करके दे देगा और बड़ी बात ये है कि ये पूरी की पूरी टेक्नलोजी भारत की है यानि स्वदेशी है लिहाजा ना अब इस पर अमेरिका की कोई दादगिरी चलेगी और ना ही चीन इसमें कोई अडंगा लगा पाएगा दोस्तो इसरो ने इस मिशन के लिए 240 सेकंड यानि 4 मिनिट का डूरेशन तै किया था लेकिन इसरो का ये इंजन उससे कहीं ज्यादा फायर हुआ है लिहाजा अब भारत का विकास इंजन पूरी तरह से काम्याब सावित हो चुका है इसरो ने गगणियान अंतरिक्ष मिशन के L110 स्टेज के लिए हुमन रेटेड यानि इंसानों को कैरी करने वाला विकास इंजन बना लिया है जिसका महिंदर गिरी के इसरो प्रपल्सन कॉम्पलेक्स यानि IPRC में 240 सेकंड से ज़्यादा अवधी का होट टेस्ट सफलता पूरा कूरा कर लिया गया दोस्तो हुमन रेटेड L110G विकास इंजन का ये टेस्ट गगनियान प्रोग्राइम के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा दोस्तो इस टेस्ट के लिए हुमन रेटेड लाउंच विकल यानि LVM3G के एर लिट लिक्विट कोर स्टेज में दो L110G विकास इंजन कलस्टर कोंफिगरेशन में लगाए गए थे इस टेस्ट के साथ ही इंजन के सभी पैरामीटर्स को पूरा कर लिया गया है इस रो ने ये भी कहा है कि गगनियान के लिए L110 स्टेज को डिजाइन करने और इसे अमली जामा पहिंजनाने का काम लिक्विट प्रपलसन सिस्टम सेंटर ने किया है इस रो की मताबिक विकास इंजन पंप फेड़ गयास जेनरेटर साइकल में स्टोरेज प्रपलेंट का इस्तिमाल करता है इस इंजन के होट टेस्ट इस रो प्रपलसन कॉंपलेक्स के प्रिंसिपल टेस्ट स्टेंड में चरण बद तरीके से किये गए हैं दोस्तो टोटल 1215 सेकंड के डूरेशन में 9 इंजनों के 14 गर्म टेस्ट किये गए हैं जिसमें दोस्तो 240 सेकंड यानि 4 मिनट के 4 लंबी अबदी के टेस्ट में शामिल थे इस मामले में इसरो ने कहा है कि भारत के सबसे भारी भरकम रॉकेट यानि LVM3 रॉकेट में गगनियान मिशन के लिए आवशक लॉंच के समान S200 मोर्टर लगी है इस मोर्टर को खास तरीके सी डिजाइन किया गया है जो गगनियान कॉन्फिगेशन के बिलकुल अनुकूल तो दोस्तो ये तो बात हुई ताजा अपडेट को ले करके अब आपको इस विकास इंजन के बारे में बताता हूँ ये इंजन एक लिक्विड प्रोप्लेंट इंजन है जिसका विकास खुद इसरो ने किया है इस इंजन का डिजाइन वाइकिंग रॉकेट इंजन पर आध असिमाल पहले ही चरण में किया जाता है और अब जिस से यूमन रेटेड विकास इंजन का टेस्ट हुआ है वो सबसे ताकतवर रोकेट एल्व एम 3G के कोर स्टेज को शक्ति परदान करने में किया जाएगा दोस्तो इससे पहले विकास इंजन का ट्रोटलिंग होट टेस्ट सफलता पूरवक्त किया गया था और अब ये इंजन पूरी तरह से तयार है दोस्तो इसरों ने 3 साल की बहुत ही छोटी अवधी के भीतर ही Human Rated L110G विकास इंजन की योगिता को पूरा कर लिया है दोस्तो इससे पहले इस मामले में रूस, अमेरिका या फिर फ्रांस की मदद की बाची चल रही थी लेकिन बाद में भारत ने इसको खुद डेवलप करने की ठानी और गगनियान मिशन की जो देरी हुई वो भी इनी कारणों से हो रही थी और अब इसमें भारत कामयाब हो गया है इससे पहले दोस्तो 14 जूलाई 2021 को इस्तो ने गगनियान मिशन की विकास इंजन की लॉंग डूरेशन होट टेस्ट का सफलता पूरव परिशन किया था जिस पर खुद एलोन मस्क ने भी टिपनी की थी तब दोस्तो एलोन मस्क ने भी इस्तो को इस मामले में बधाई दी थी दोस्तो ये परिक्षन इंजन की ख्रमता को जांचने के लिए किया गया था जिससे सफलता पूरवक पूरा कर लिया गया तब महंदर गिरी में इस्तो के प्रफलसन कॉंप्लेक्ष यानि IPRC में विकास इंजन को 240 सेकंड के लिए चलाया गया था उस ट्रायल में भी इंजन तै मानकों पर पूरी तरह से खरा उतरा था और दोस्तो इसने सभी संभावित गर्णाओं को पूरा किया और बहतरीन तरके से प्रफॉर्म करके दिखाया था इसी इंजन को रोकेट के अलग-अलग स्टिजेज में अब लगाया जाएगा जो गगनियान कैप्सूल को अंत्रिक्ष में लेकर की जाएगा इस मोड्यूल को वीसरो ने खुद डिजाइन और डेवलप किया है इसमें किसी भी दूसरे देश की मदद नहीं ली गई है दोस्तो मोदी सरकार ने गगनियान प्रोजेक्ट के लिए 10,000 करोड रुपे का बज़र रिलीज किया है गगनियान मिशन के तहट इस रो तीन अंत्रिक्ष यात्रियों को प्रिच्वी से 400 किलोमेटर उपर लो अर्थ और्बिट में साथ दिनों के लिए भीजेगा मुखे लॉंसिंग से पहले दो अन्मेंड मिशन होंगे दोस्तो इन दो मिशन्स में गगनियान को बिना किसी अंत्रिक्ष यात्री के भेजा जाएगा हाला कि इससे पहले भारत इसी साल मई में पैड एबोर्ट टेस्ट करने जा रहा है जो बहुत जादा महत्वपूर्ण है अगर ये मिशन सफल होता है तो भारत ये तकनीक हासिल करने वाला दुनिया का चौथा देश बन जाएगा तो वहीं अगर ऐसफल होता है तो गगनियान मिशन ही खटाई में पड़ सकता है दोस्तो ये टेस्ट इतना खास है कि प्यम मोदी की टीम भी इसकी लगातार मोनिटरिंग कर रही है हाला कि इसके लिए अब भारत तयार हो चुका है इसके बाद दोस्तो इसी साल गगनियान मिशन की पहली मानव रहित उडान यानि अन्क्रूड फ्लाइड मिशन को पूरा किया जाएगा जिसे जी वन नाम दिया गया है ये उडान लौर आर्थ और्बिट तक होगी यानि 150 किलोमेटर से लेकर के 1000 किलोमेटर की उचाई के बीच में जिसके बाद दोस्तो अगले साल के शुरुआत में एक बार फिर से एबोर टेस्ट किया जाएगा और उसके बाद दोबारा से मानव रहित उडान होगी उसके बाद एक बार फिर से लौर आर्थ और्बिट में गगन्यान कैप्शूल की दूसरी लौर आर्थ और्बिट में उडान होगी और अगर ये पूरी तरह से सफल होती है तो इसके बाद अगले साल गगन्यान मिशन को लाउंच कर दिया एक जाएगा जिसमें तीन एस्टोनोट्स एक छोटी और्बिटल उडान करेंगे यानि अंत्रिक्ष में पहली बार अपने एस्टोनोट्स को भारत भेजेगा दोस्तो इस्टो वग्यानिकों का कहना है कि मई में होने वाला पैड और टेस्ट ऐसा मिशन है जिसमें किसी भी तरह की गलती को स्विकार नहीं किया जा सकता क्योंकि हम अपने भारती वाइसेना के काबिल पैलेट्स को इसमें भेजने वाले हैं जिनकी जान बहुत जादा कीमती है दोस्तो गगनियान मिशन के लिए भारती वाइसेना के चार पैलेट्स ने रूस में अपने ट्रेनिंग को कम्प्लीट कर लिया है और अब भारत इस मामले में पूरी तरह से तयार है